आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन है, hot tea when poured into a saucer facilitates easy drinking. तो जब आपके पास गरम गरम टी है, आप इसको एक सॉसर के ऊपर अगर लेकर आ जाओ तो आप इजीली ड्रिंक कर सकते हो। इसका रीज़न ये है कि इवेपोरेशन का जो स्पीड है वो बढ़ जाता है और इसीलिए आप इजीली ड्रिंक कर पाते हो। फिक्र मत करो, अभी नहीं समझ में आया तो मैं समझाऊंगा। इवेपोरेशन जो है ये इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। अब इवेपोरेशन आपकी इंक्रीज क्यों हुई? क्योंकि आपने सरफेस जो है उसको इंक्रीज कर दिया, आपने सरफेस बढ़ा दिया और इस रीज़न से इवेपोरेशन बढ़ गया। अगर आपको मैं बताऊं इवेपोरेशन का जो प्रोसेस है वो डिपेंड करता है कितना सरफेस एक्सपोज्ड है, ठीक है। अगर आप देख सकते हो ये एक बड़ा कंटेनर है और एक छोटा कंटेनर है, दोनों में मैंने सेम लिक्विड भरा है, सेम टेम्परेचर पे है, ठीक है। पर इसमें से जो लिक्विड है वो जल्दी इवेपोरेट होगा। रीज़न क्या है कि यहाँ पे सरफेस ज़्यादा है, ठीक है। सरफेस एरिया जितना ज़्यादा होगा उतना ईजिली इवेपोरेशन होगा। चलो ठीक है, समझ में आ गया। जब आपने गर्म टी पीनी थी तो आपने सॉसर के ऊपर ले ली। जनरली आप टी को कप्स में पीते हो, ठीक है। आपने कप में से टी को पीना चाहते थे, पर आपने इसको किस में डाला? एक सॉसर में डाला, ठीक है। सॉसर का सरफेस एरिया जो है ये बड़ा होता है, ठीक है। तो अब आपने एरिया बढ़ा लिया, गुड, इवेपोरेशन ज़्यादा हो गई, यहाँ तक तो समझ आ गया। पर इससे हमें देख पीने में क्यों ईजी होता है, इसके लिए इसका रीज़न ये है कि जो हमारी गरम गरम टी है ना, Hot tea जो है ये जल्दी ठंडी हो जाती है, जल्दी कूल डाउन होने लगती है, ठीक है। अगर बहुत गर्म चीज़ है तो हमें पीने में दिक्कत होगी, पर थोड़ी ठंडी हो जाएगी तो ईजिली पी पाओगे। अब कूल डाउन क्यों हो रही है जल्दी, वो रीज़न है इवेपोरेशन। इवेपोरेशन होने का लिए रिक्वायरमेंट क्या है, इवेपोरेशन क्या करता है, अपने सराउंडिंग्स में से टेम्परेचर का इस्तेमाल करता है। सराउंडिंग्स की जो हीट है, सराउंडिंग्स की हीट जो है ये इसको यूज़ करता है और उस हीट को यूज़ करने के बाद इवेपोरेट होता है। अगर इस चीज़ ने अपने सराउंडिंग टेम्परेचर के ने अपनी हीट को ले लिया, मतलब पानी था, पानी ने अपने आसपास की हीट को कंज्यूम किया और चला गया, तो आसपास की जगह कैसी हो जाएगी, ठंडी हो जाएगी, आसपास की जगह कूल डाउन हो जाएगी, क्योंकि वहां से हीट को किसी ने ले लिया और उस हीट को लेके चला गया, वहां से वाटर वेपर में कन्वर्ट हो गया। अगर मैं वाटर की बात कर रहा हूँ तो हमारे केस में Hot tea है, तो Hot tea को जब मैंने ज़्यादा सरफेस एरिया पे लगाया तो इवेपोरेशन का प्रोसेस बढ़ गया। इवेपोरेशन कैसे होता है, आसपास की हीट को कंज्यूम करता है और उसको लेके चला जाता है वो वेपर स्टेट में। तो सराउंडिंग की हीट हमने ली, सराउंडिंग की हीट लेने से क्या हुआ, कूल डाउन हुआ और ज़्यादा से ज़्यादा इवेपोरेशन हो रहा था क्योंकि सरफेस एरिया बढ़ाया तो इवेपोरेशन बढ़ा। इवेपोरेशन होने से कूल डाउन होता है और इवेपोरेशन बढ़ाओगे तो कूल डाउन की स्पीड भी बढ़ जाएगी और अगर ज़्यादा कूल डाउन होगा तो ईजिली हम लोग उसको ड्रिंक कर पाएंगे। तो I hope ये क्वेश्चन आप सबको क्लियर हो गया होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।